Hello students, welcome to my channel learn with Lalita. तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है lattice method, lattice method of multiplication. Okay students, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे मल्टीप्लाई करते हैं Lattice Method से किसी भी नंबर को। ओके स्टूडेंट्स, बहुत इजी मेथड है, आप किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई कर सकते हैं बहुत इजीली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे हमारे पास में नंबर है स्टूडेंट्स 653 मल्टीप्लाई बाय 78, मीन्स 653 को स्टूडेंट्स हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, 78 से। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया हुआ है 653 को 78 से, तो हमारा आंसर कितना आया स्टूडेंट्स, 50,934। ओके स्टूडेंट्स, ये हमने वर्टिकली, अ, मल्टीप्लाई किया है। ओके स्टूडेंट्स, तो अब इसी नंबर को स्टूडेंट्स हम, अ, Lattice Method से मल्टीप्लाई करना सीखेंगे कि किस तरीके से हम Lattice Method में इस नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं और अपना आंसर चेक करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Lattice Method में स्टूडेंट्स मल्टीप्लाई करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक बॉक्स बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक बॉक्स बनाया है स्टूडेंट्स। अब क्या करेंगे स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे कि हमारे पास में यहाँ पे कितने डिजिट हैं। देखिए 1 2 3, 3 डिजिट्स हैं स्टूडेंट्स हमारे पास में। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, इसमें हम 2 लाइंस डालेंगे, 1 एंड 2। ओके स्टूडेंट्स, तो मैंने यहाँ पे 2 लाइनें डाल दी हैं, 1 2, ठीक है। एक बॉक्स बनाया, पहले स्क्वायर बॉक्स बनाया स्टूडेंट्स, फिर उसमें 2 हमने सीधी लाइनें डाली और यहाँ पे हम अपना नंबर लिखेंगे 653, मीन्स 653। ओके, एंड किससे मल्टीप्लाई करना है स्टूडेंट्स, 78 से। तो हम क्या करेंगे, यहाँ हम लिखेंगे 7 एंड यहाँ हम लिखेंगे 8। ओके स्टूडेंट्स, और बीच में और एक लाइन हम ड्रॉ करेंगे। देखिए ये लाइन हमने ड्रॉ कर दी। अब हमारे पास में कितने बॉक्स हो गए स्टूडेंट्स, 1 2 3 4 5 6। ओके स्टूडेंट्स, अब हमारे पास में कितने बॉक्स हो गए, 6। अब क्या करेंगे स्टूडेंट, इन सभी बॉक्स में हम डायगोनल लाइन डालेंगे, मीन्स तिरछी लाइन डालेंगे। ओके, आप स्केल की हेल्प से स्टूडेंट्स अच्छे से इसमें लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए मैंने डायगोनल लाइंस डाली हैं, तिरछी लाइन डाली है सभी स्क्वायर बॉक्सेस में, ये देखिए। ओके स्टूडेंट्स, इस तरीके से ये हो जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारा बनेगा स्टूडेंट्स। अब हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे। 653 को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 78 से। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 7 को हम 3 से करेंगे तो 7 3 जा कितना होता है स्टूडेंट्स, 7 3 जा 21। ओके स्टूडेंट्स, तो 21 हम इसमें लिखेंगे। तो कैसे लिखेंगे स्टूडेंट्स, वंस के प्लेस का नंबर हम यहाँ लिखेंगे एंड टेंस के प्लेस का नंबर हम यहाँ लिखेंगे। तो हमने लिखा ना स्टूडेंट्स 21, कैसे लिखा हमने, वंस के प्लेस का नंबर हमने नीचे लिखा एंड टेंस के प्लेस का नंबर हमने ऊपर लिखा। ओके स्टूडेंट्स, एंड नेक्स्ट करेंगे 7 5 जा थर्टी फाइव। तो कैसे लिखेंगे स्टूडेंट्स? यस, टेंस के प्लेस का नंबर यहाँ आएगा और वंस के प्लेस का नंबर यहाँ आ जाएगा। तो सेवन फाइव जा thirty five. Okay, and seven six जा कितना होता है स्टूडेंट्स? फोर्टी टू। सेवन का टेबल आप सिक्स तक पढ़ेंगे तो कितना आ जाएगा? सेवन सिक्स जा forty two. Okay, and next student हम करेंगे एट से करेंगे मल्टीप्लाई इन सबको। तो एट थ्री जा कितना होता है स्टूडेंट्स? एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। तो यहाँ आ जाएगा हमारा टू एंड यहाँ आ जाएगा हमारा फोर। स्टूडेंट्स आपको ध्यान में रखना है कि आपको नीचे लिखना है वंस के प्लेस का नंबर एंड ऊपर लिखना है आपको टेंस के प्लेस का number. Okay students, and next करेंगे स्टूडेंट एट फाइव जा फोर्टी, फोर जीरो फोर्टी एंड एट सिक्स जा स्टूडेंट्स फोर्टी एट। तो देखिए स्टूडेंट्स, इन सभी में हमने नंबर्स लिख दिए हैं। अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, अब हम इनको ऐड करेंगे। तो ऐड कैसे करेंगे स्टूडेंट्स, हम इनको ऐड भी डायगनली करेंगे। इस तरीके से हम ये अपनी लाइंस को बढ़ा लेते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। हम इनको इस तरीके से, हम इनको इस तरीके से डायगनली क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो स्टार्ट करेंगे वंस के प्लेस से। फोर, वन और टू, वन में टू ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा three. Okay students, and two में फाइव ऐड करेंगे, टू और फाइव सेवन, सेवन में फोर ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा इलेवन, इलेवन में एट ऐड करेंगे तो नाइनटीन। अब नाइनटीन का स्टूडेंट्स यहाँ आ जाएगा nine. Okay, and carry one कहाँ आएगा, यहाँ आ जाएगा। ओके, नाइनटीन का nine carry one. Okay, and three और वन फोर। ओके, फोर में टू ऐड करेंगे तो सिक्स एंड सिक्स में फोर ऐड करेंगे तो टेन। ओके, तो टेन का zero carry one. Okay students, अब फोर और वन फाइव। ओके स्टूडेंट्स, तो ये देखिए हमारा, ये हमने मल्टीप्लाई कर दिया है स्टूडेंट्स Lattice Method में। तो हमारा आंसर क्या आया स्टूडेंट्स, ये आया है हमारा answer. Okay, five zero nine three four. Okay students, ये हमारा आंसर आया है। हमने सिक्स हंड्रेड फिफ्टी थ्री को हमने मल्टीप्लाई किया सेवेंटी एट से, तो हमारा आंसर कितना आया है five zero nine three four, means fifty thousand nine hundred thirty four. Okay students, तो हम अपना आंसर चेक कर लेते हैं। जब हमने वर्टिकली किया तो हमारा आंसर कितना है fifty thousand nine hundred thirty four, और Lattice Method से किया स्टूडेंट्स हमारा आंसर क्या आया सेम। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आप किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई कर सकते हैं Lattice Method से। किसी भी बड़े नंबर को आप बहुत इजीली और फास्ट मल्टीप्लाई कर सकते हैं। Okay students, I hope you have understood students. Thank you for watching. Bye bye.